दोस्तों, तेज़ी से अगर आप वज़न बढ़ाना चाहते हैं, दुबले पतले शरीर को मोटा करना चाहते हैं, वेट गेन करना चाहते हैं तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ, गारंटी देता हूँ कि पूरे यूट्यूब पे, पूरे इंटरनेट पे इससे बेहतरीन, इससे ज़बरदस्त वीडियो आपको नहीं मिलने वाली। दोस्तों, एक तो जो लोग बहुत दुबले पतले होते हैं, उनके शरीर पे दूसरे लोग जब उनको देखते हैं, एक तो उनको खुद को आत्मग्लानि महसूस होती है, साथ में दूसरे भी देखते हैं तो एक कॉन्फिडेंस नहीं आता है। तो बहुत आसान होता है अगर आप दुबले पतले हैं, वज़न बढ़ाना चाहते हैं। मैं आपको बता दूँ कि इतना आसान होता है वेट गेन करना। बस आज मैं आपको इस वीडियो में दो घरेलू नुस्खे बताऊँगा, इनमें से किसी का भी आप एक का प्रयोग कर लेना, कोई भी घरेलू नुस्खे का। और अगर आप दोनों एक एक दिन छोड़ करके, यानी कि एक दिन पहला प्रयोग दूसरे दिन दूसरा प्रयोग करेंगे, तो आपको और भी तेजी से लाभ होगा। मैं आपको मिनिमम गारंटी देता हूँ कि एक महीने में 15 से 20 किलो तक वजन बढ़ेगा, अगर आप ध्यान पूर्वक इस वीडियो को अंत तक देखेंगे। खाली नुस्खा नहीं, इवन मैं आपको एक्सरसाइज, व्यायाम, योगा और साथ में आपको अपना डाइट प्लान क्या रखना चाहिए ये भी बताऊँगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, आपके एक लाइक से मेरा मनोबल बढ़ता है ना, हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे के बटन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत मिल जाए। सबसे पहली चीज यहाँ पे जो मैंने इस नुस्खे को बनाने के लिए लिया, आप लोग इसको क्या कहते हैं मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ, आपके शहर में, आपके गाँव में क्या कहते हैं। दोस्तों यह है व्रत में यूज होने वाला, फास्टिंग में यूज होने वाला साबूदाना। इसकी खिचड़ी भी बनती है, आप सभी ने खाई होगी, बहुत स्वादिष्ट होती है और बहुत हेल्दी भी होती है। दोस्तों फास्टिंग में, व्रत में इसको रोजे में क्यों खाते हैं लोग? क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में फाइबर और कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं, जो कि दोस्तों आपको एनर्जी देते हैं और साथ में भूख नहीं लगने देते हैं। तो आपको क्या करना है, एक तो आप ना बहुत एक से डेढ़ चम्मच मात्रा में ना, आप जो छोटे वाला चम्मच होता है उसमें पानी में साबूदाना भिगो करके इसको दोस्तों आप सुबह उठ करके चबा करके खा सकते हैं। एक चीज का ध्यान रखिए, यहाँ पे मैं दो लोगों के लिए ले रहा हूँ तो मैं थोड़ी क्वांटिटी ज्यादा ले रहा हूँ। स्टार्टिंग में आपको छोटा वाला जो चम्मच होता है ना एक, उससे शुरुआत करनी है। आप कहेंगे कि एक छोटे चम्मच से वजन बढ़ जाएगा, जी बिल्कुल बढ़ता है वजन। मैं आपको बताऊँ इसमें इतने ज्यादा पोषक तत्व पाए जाते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं, जो कि एनर्जी आपकी बॉडी में स्टोर करने में, फैट एक्यूमुलेशन करने में आपकी बहुत ज्यादा सहायता करते हैं। धीरे धीरे करके क्वांटिटी बढ़ाएँ, क्योंकि ज्यादा मात्रा में अगर पहले ही दिन से शुरुआत करेंगे तो ये पेट भी खराब कर सकता है, ये चीज का ध्यान रखें। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको डाइट प्लान की बात करूँ तो जिन लोगों को बहुत ज्यादा वजन अच्छा तेजी से बढ़ाना है उनको सबसे पहले डाइट प्लान को ध्यान मद्देनजर रखते हुए उससे पहले आपको कुछ एक्सरसाइज पे ध्यान देना है। यौगिक पद्धति में यानी कि हठ योग में कुछ प्रक्रियाएँ होती हैं जिनको आप ईशा फाउंडेशन सदगुरु जग्गी वासुदेव से सीख सकते हैं। यूट्यूब पे सर्च कर लेना सदगुरु जग्गी वासुदेव। कुछ प्रक्रियाओं का मैं नाम बताता हूँ जो कि वज़न तो बढ़ाती हैं, साथ में एनर्जी बहुत तेज़ी से बढ़ाती हैं। वज़न बढ़ाने के लिए, एनर्जी चुस्ती फुर्ती बढ़ाने के लिए, चेहरे पे चमक बढ़ाने के लिए और दोस्तों बहुत ज़्यादा शक्तिशाली बनने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, आप करें अंग मर्दना। एक अंग मर्दना योगिक पद्धति होती है, दूसरी होती है सूर्य शक्ति और तीसरी होती है सूर्य क्रिया और एक और होती है जिसको योग आसन बोलते हैं, जो नॉर्मली आपने सुना होगा। लेकिन कोई व्यक्ति अगर सिर्फ़ या तो अंगमर्दना या तो सूर्य शक्ति कर लेता है, दोस्तों इतनी तेज़ी से वज़न बढ़ेगा जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो साबूदाना ले रहे हैं वो आपको अच्छी क्वालिटी का लेना है और यहाँ पे इसकी खिचड़ी भी बना सकते हैं आप। यानी कि खिचड़ी नॉर्मली आपके घर में माताएँ बहनें आपकी मोम डैड बनाते होंगे, तो दोस्तों वैसी खिचड़ी भी बना सकते हैं, नहीं तो खीर भी बना सकते हैं, जो कि अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे मैंने 100 मिलीलीटर यहाँ पे दूध ले लिया है। आप फैट वाला मिल्क का इस्तेमाल करेंगे, भैंस का गाय का दोनों का दूध ले सकते हैं। तो दोस्तों इसके बीच में डेढ़ से दो चम्मच छोटे वाले जो होते हैं ना, वो आपको साबूदाने के मिला देने, ज़्यादा नहीं मिलाना, ध्यान रखिए वरना पेट खराब कर देगा ये। अब क्योंकि अगर आप इसका डेली प्रयोग करने वाले हैं, अभी गर्मियाँ भी आ रही हैं, तो गर्मियों के मौसम में ज़्यादा बेहतर तो वज़न बढ़ता है सर्दियों के मौसम में, लेकिन अगर आप गर्मियों के मौसम में नुस्खा कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, एक एक दिन छोड़ करके करें। और दोस्तों इस तरह से आपको दूध के बीच में साबूदाने को पका लेना है। बाद में आप अलग एक पतीली में, पैन में चाहें तो उसमें पानी डाल करके गुड़ को पिघाल के, यानी कि मेल्ट करके एंड में दोस्तों इसके बीच में मिला सकते हैं। अगर ऐसे ही गुड़ को मिला देंगे तो दूध फट जाएगा, या फिर चीनी भी मिला सकते हैं। मैं यहाँ पे चीनी मिलाऊँगा, लेकिन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप मीठे के लिए चीनी मिलाएँ। अब मीठा मिलाना ज़रूरी है इसमें, जिनको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है उनको तो नहीं मिलाना है, लेकिन नॉर्मली मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि आपको डायबिटीज़ की दिक्कत नहीं है, तो यहाँ पे मीठा हम मिलाएँगे और अच्छा खासा मीठा मिलाएँ, क्योंकि आप एक्सरसाइज भी करेंगे तो दिक्कत नहीं करता है मीठा। मीठा उन लोगों को दिक्कत करता है जो व्यायाम नहीं करते हैं, बॉडी का यूज़ नहीं करते हैं। वो भी मीठा अगर आप गुड़ खाते हैं ना, जो एकदम डार्क ब्राउन कलर की जैगरी होती है, तो वो तो बिल्कुल नुकसान नहीं करेगी, इवन फ़ायदा करती है, पोषक तत्व होते हैं उसके बीच में। और साथ में दोस्तों आपके पेट के पाचन तंत्र को मजबूत बनाने के लिए भी जो जैगरी होती है, गुड़ होता है, बहुत अच्छा होता है। तो यहाँ पे खीर बन करके तैयार हो चुकी है। तो आपको इस तरह से इसको खा लेना है। आपको मैंने भिगो करके भी बताया था, पहले उसको रात को पानी में साबूदाने को भिगो करके रख के अगले दिन इसकी इस तरह से खीर भी बना सकते हैं चाहें तो। इसके बाद भी मैं आपको एक नुस्खा बताने वाला हूँ, वो केले का नुस्खा रहेगा। वो व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति जो उस नुस्खे का प्रयोग कर लेता है ना, तो मैं कहता हूँ कि तीन गुना तेजी से आपका वजन बढ़ेगा। केला और साथ में साबूदाने का अभी मैं आपको घरेलू नुस्खा बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं कुछ आपको डाइट बता देता हूँ। देखिए, दिन में दो बार भोजन करें, छह से आठ घंटे का गैप दें जब आप सूर्य शक्ति या फिर अंग मर्दना प्रैक्टिस कर रहे हैं। और आप कहेंगे कि सर बिना उसके हो सकता है, वज़न बढ़ सकता है। जी बढ़ जाएगा, लेकिन इतना फ़ायदा नहीं होगा आपको। तो अंग मर्दना, सूर्य शक्ति आप ज़रूर सीखें ईशा फाउंडेशन सदगुरु जग्गी वासुदेव से। और साथ में दोस्तों शरीर को मज़बूत बनाने के लिए मिट्टी में अवश्य चलें। अभी सदगुरु जग्गी वासुदेव मिट्टी को बचाने का एक बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त आंदोलन चला रहे हैं, क्योंकि अभी मैं आपको बताऊँ ना, जो मिट्टी है ना, वो पूरी तरह से खराब हो चुकी है आजकल। और हमारे आने वाले जो बच्चे हैं, अगली पीढ़ी आने वाली है, उनको इतनी भयंकर गंभीर बीमारियाँ होंगी छोटी उम्र में, जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। तो मिट्टी को बचाने के आंदोलन में भी आप चाहें तो सदगुरु जी का आप उनका योगदान अपना दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने केलों को छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके ले लिया है। अब आपको दोस्तों कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो स्टार्टिंग में जब आप केले का प्रयोग करें तो दो से तीन केले भी खा सकते हैं। एक तो ये पेट को साफ़ रखता है, कब्ज को दूर करता है और साथ में ये जो साबूदाने वाला दूध है ना, वो भी इसके बीच में, जो अभी हमने खिचड़ी बनाई है ना, वो भी इसके बीच में डाल करके नाश्ते में सुबह अंग मर्दना या फिर सूर्य शक्ति करने के बाद अगर आप खाते हैं तो दोस्तों इतना बेहतरीन होता है। यहाँ पे चीनी में मिला रहा हूँ, गुड़ भी मिला सकते हैं, गुड़ की चाशनी मिला सकते हैं इसके बीच में। इतना बेहतरीन, इतना तेज से वज़न बढ़ाता है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। साबूदाने की खिचड़ी जो मैंने अभी बनाई थी ना दूध में, उसके बीच में आप केले डाल लेना दोस्तों काट के, तो बहुत तेज़ी से वज़न बढ़ेगा। आप जिसकी कल्पना भी नहीं कर सकते ना उतनी तेज़ी से। थोड़ा से ओट्स भी इसके बीच में मिला सकते हैं। एक चुटकी अश्वगंधा का जो चूर्ण होता है या जड़ी बूटी होती है, वो भी दूध में पका करके दोस्तों आप ले सकते हैं वज़न को तेज़ी से बढ़ाने के लिए, और वो ताकत को भी बढ़ाता है जो अश्वगंधा का चूर्ण होता है, और साथ में खून को भी बढ़ाता है और हड्डियों को भी, कैल्शियम को भी बढ़ाने में आपकी बॉडी में बहुत ज़बरदस्त, बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपकी सहायता करता है। दोस्तों भोजन में जब आप रोटी खाते हैं सुबह और शाम, एक चीज़ का ध्यान रखें, सुबह नॉर्मली भारत में सब्जी, रोटी या फिर कई लोग दाल भी खाते हैं, तो आप वो सब खाइए नाश्ते में, लेकिन उसके साथ में ही आपको 50% फ्रूट्स भी लेने हैं। यानी कि जैसे जो सीजनली फ्रूट्स अवेलेबल होते हैं ना, जैसे आ, केला हो गया, संतरा हो गया, अनार हो गया, वाटरमेलन हो गया, जो भी सीजनली फ्रूट्स होते हैं वो भी ले सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो मैंने खिचड़ी खीर बनाई थी अभी साबूदाने की केले की बीच में डाल करके, उसमें आप किशमिश को पानी में भिगो करके भी साथ में ले सकते हैं। इससे वजन भी बढ़ता है, खून की कमी भी, वो कहते हैं ना खून बढ़ाने की मशीन है ये दाने, आपने सुना भी होगा। तो दोस्तों इतने बेहतरीन होते हैं, पानी में भिगो करके रखें रात भर, और अगले दिन जब आप सुबह खाते हैं वो खिचड़ी आ, या फिर खीर, तो उसमें साबूदाने की तो उसमें डाल करके लें, वज़न बढ़ाता है ये। बादाम भी भिगो करके बीच में डाल सकते हैं दोस्तों, ये बहुत ताकतवर होते हैं, छिलके उतार करके बादाम के। और साथ में कुछ कोई 10 से 15 किशमिश इसके बीच में मिला सकते हैं। मीठी होती है, वज़न को भी बढ़ाती है, खून की कमी को दूर करती है, चेहरे पे चमक लाती है, ओज तेज नूर बढ़ाने में मदद करती है, ताकत चुस्ती फुर्ती को भी बढ़ाने में मदद करती है। और जिन पुरुषों में बिल्कुल भी शक्ति नहीं रहती है शादी से पहले या शादी के बाद, उन आप समझ पा रहे होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ, तो उसमें भी दोस्तों ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। मुझे उम्मीद है वज़न को बढ़ाने से संबंधित वेट गेन करने से रिलेटेड मैं मिनिमम आपको बता रहा हूँ, एक हफ्ते में 10 से 14 किलो तक वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो इससे बेहतरीन वीडियो आपको नहीं मिली होगी। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। चलिए मिलते हैं कल एक नई वीडियो में।